Hello friends, welcome to my channel. आज हम ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 80 सेंटीमीटर ब्लाउज़ का पीस लिया है और इसको मैंने डबल फोल्ड किया है। तो ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। सबसे पहले हम बैक का पार्ट कट कर लेंगे, फ्रंट का पार्ट हम बाद में कट करेंगे। तो सबसे पहले हम लेंथ लेंगे ब्लाउज़ की। तो मेरे ब्लाउज़ की रेडी लेंथ है 14 इंच प्लस वन इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन। तो मैं यहाँ पर 15 इंच पे मार्क कर लूँगी और इस निशान को हम सीधा कर लेंगे स्ट्रेट। अभी हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स इंच और आर्म होल भी मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जॉइन करते हुए हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी देखिए यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो मेरा चेस्ट है थर्टी टू इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है eight inch plus half inch हम लूजिंग लेंगे। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर एट पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर एट पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे इस तरह से। अभी देखिए यहाँ पर हमें कमर का फोर्थ पार्ट लेना है। तो मेरा कमर है ट्वेंटी एट इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है सेवन इंच प्लस वन इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारी प्लेट पड़ेगी वन इंच की। तो इसके लिए हम यहाँ पर वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो मैं ले रही हूँ एट इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम टू इंच का मार्जिन लेंगे यहाँ पर भी और इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। ये हमारा मार्जिन हो गया। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल होगा, या तो फिर आप यहाँ पर वन इंच की गोलाई भी दे सकते हैं। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक की चौड़ाई मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ यहाँ पर सिक्स इंच। आप अपने पसंद से यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैं सिक्स इंच ले रही हूँ। यहाँ पर भी ढाई इंच लेके हम एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे इस तरह से। अभी हम डार्ट का निशान लगाएंगे। तो यहाँ से हम 3.5 इंच पे मार्क कर लेंगे और ऊपर की तरफ भी हम 3.5 इंच पे मार्क करेंगे।
अब यहाँ पे जो हमारी प्लेट आएगी वो वन इंच की रहेगी तो हाफ़ इंच इस तरफ़ और हाफ़ इंच इस तरफ़ हम मार्क करेंगे और इन निशानों को हम तिरछा जोड़ देंगे। अभी हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए हमने कटिंग कर ली है, अभी हम फ्रंट का पार्ट कट करेंगे। तो फ्रंट का पार्ट हम ओपन साइड से कट करेंगे तो ओपन वाली साइड मैं अपनी तरफ़ कर लूँगी। अभी इसके ऊपर हमें बैक का पार्ट रखना है और यहाँ पर हाफ़ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे हम, उसके बाद ही बैक पार्ट को रखेंगे क्योंकि हमारा यहाँ पर बटन पट्टी लगेगा फ्रंट पार्ट में तो हाफ़ इंच हमें मार्जिन यहाँ पे चाहिए होगा। अब यहाँ पर हम neck line as it is mark कर लेंगे। आप अपने पसंद से यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं और शोल्डर मार्क कर लेंगे और आर्म होल भी एज it is mark कर लेंगे। अभी देखिए यहाँ पर साइड में हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारी आर्म होल के साइड में प्लेट पड़ती है तो हाफ इंच हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लगेगा तो हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे और इस निशान को हम यहाँ पर जोड़ देंगे, यहाँ पर हम कोई एक्स्ट्रा नहीं लेंगे। इस तरह से इसे जोड़ देना है। अभी देखिए बॉटम पार्ट में भी हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हमारी यहाँ पर दोनों साइड्स में प्लेट्स पड़ेगी फ्रंट पार्ट में, तो इसके लिए हम फ्रंट पार्ट को बॉटम से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो अभी हम बैक पार्ट को साइड में रख देंगे और यहाँ पर हम डार्ट्स के निशान लगा लेंगे। तो सबसे पहले हम बॉटम वाली डार्ट का निशान लगाएंगे, तो यहाँ से हम फोर इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से ऊपर की तरफ भी हम फोर इंच पे मार्क कर लेंगे और यहाँ पर हाफ हाफ इंच पे मार्क करेंगे दोनों साइड में और इन निशानों को हम तिरछा जोड़ देंगे। अभी देखिए अभी हम यहाँ पर सारे डार्ट्स लगा लेंगे। तो यहाँ से हम इंची टेप को तिरछा पकड़ेंगे और पौने दो इंच पे मार्क करेंगे 1.75 इंच पे। ये स्मॉल साइज़ का ब्लाउज़ है, इसके लिए 1.75 इंच पे मार्क करेंगे। बड़े साइज़ के ब्लाउज़ के लिए आपको यहाँ पर टू इंच पे मार्क कर लेना है।
इसी तरह से यहाँ पर भी हम 1.75 इंच पे मार्क करेंगे। इस तरह से तिरछा इंची टेप को रख के इस निशान को भी हम इस तरह से क्रॉस में जोड़ देंगे और उसके बाद में यहाँ से इंची टेप को तिरछा पकड़ेंगे और 1.75 इंच पे मार्क कर लेंगे और इसे हम आर्म होल से जोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमें डार्ट्स के निशान लगा लेने हैं। सिर्फ ये वाली प्लेट्स हमारी वन इंच की रहेंगी, बाकी ये सब हमारे हाफ इंच के ही रहेंगे। तो हम यहाँ पर पाव पाव इंच पे मार्क कर लेंगे इस तरह से निशान लगा लेंगे और अभी हम इन निशानों को जोड़ देंगे इस तरह से तिरछा। इस तरह से हमें डार्ट्स बना लेने हैं। तो देखिए इस तरह से हमने डार्ट्स लगा लिए हैं। अभी हम हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। तो इस तरह से हमारे फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई है। अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में हम दूसरी तरफ भी डार्ट के निशान लगा लेंगे। इसके लिए हम दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और इस तरह से हम टैप करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारे डार्ट के निशान दूसरी तरफ भी आ गए हैं। अभी हम इन्हें डार्क कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इन्हें डार्क कर लिया है। तो हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से मैंने दो फैब्रिक के पार्ट्स लिए हैं। अभी हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड मैंने लिया है 9.5 इंच का। तो देखिए ये हमने इस तरह से लिया है। तो हमें बैक का पार्ट लेना है और इसका जो आर्म होल है इसे हमें मेजर कर लेना है। तो ये है हमारा 9.5 इंच। तो इसके लिए ही हमने ये फोर फोल्ड 9.5 इंच का लिया है। इससे हमारी स्लीव्स एकदम परफेक्ट बैठेगी।
और अभी हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे। तो यहाँ ओपन साइड से हम 2.5 इंच पे मार्क कर लेंगे। तो बड़े साइज़ के ब्लाउज़ के लिए हमें यहाँ पर थ्री इंच लेना है। तो ये मेरा यहाँ पे थर्टी टू इंच का ब्लाउज़ है तो हमने यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच लिया है। अभी इस निशान को हम इस तरह से जोड़ेंगे क्रॉस में। तो इस लाइन के सेंटर में हम निशान लगा लेंगे। और उसके बाद में हम यहाँ से हाफ़ इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे और हाफ़ इंच नीचे की तरफ मार्क करेंगे। अब यहाँ से हम बैक का आर्मोल ड्रॉ करेंगे इस तरह से। अब यहाँ से हम फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करेंगे इस तरह से। हमें परफेक्ट मेजरमेंट ले लेना है स्लीव्स में। अभी हम देखिए स्लीव की लेंथ है हमारी फोर इंच, तो हमने टू इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो मैंने लेंथ ली है सिक्स इंच। हमें बॉटम में फोल्ड करने के लिए टू इंच मार्जिन लेना है, तो इसके लिए हमने टू इंच मार्जिन लिया है, तो सिक्स इंच की लेंथ ली है। और स्लीव बॉटम है मेरा साढ़े पाँच इंच, फाइव पॉइंट फाइव इंच, और प्लस हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे वन इंच, तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। और अभी हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो अभी हम स्लीव्स को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में हम फ्रंट का आर्मोल कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स हैं। अभी हम स्टिचिंग करेंगे। तो ये मेरा फ्रंट का पार्ट है, तो सबसे पहले हम ये डार्ट स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से हमें इसे पकड़ के क्रॉस में स्टिच कर लेना है और इसी तरह से हम सारे डार्ट स्टिच कर लेंगे दोनों पार्ट्स के। तो देखिए इस तरह से हमने डार्ट्स बना दिए हैं दोनों पार्ट्स में। अभी हम बटन पट्टी अटैच करेंगे। तो ये हमारा लेफ़्ट वाला पार्ट है, तो इसके लिए ये हमने थ्री इंच की स्ट्रिप ली है। इसकी चौड़ाई हमने थ्री इंच ली है। इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरे पार्ट के लिए भी हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने टू इंच ली है। तो स्ट्रिप को हम इसके ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे।
तो देखिए हमने दोनों स्ट्रिप्स को अटैच कर लिया है। अभी जो हमारी थ्री इंच की स्ट्रिप है, इसे हम फोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले हम एक स्मॉल फोल्ड करेंगे, उसके बाद में इस तरह से फोल्ड करेंगे। स्ट्रिप को हमें वन इंच बाहर की तरफ़ रख के स्टिच कर लेना है और दूसरे साइड की स्ट्रिप को हमें पूरा ही अंदर की तरफ़ फोल्ड कर देना है। तो इस तरह से नेल्स से प्रेस कर देंगे और यहाँ पर इसे फोल्ड करके हम पूरा अंदर की तरफ़ फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर स्टिच कर देंगे। तो देखिए हमने पट्टियों को फोल्ड कर दिया है। अभी जो हमारी वन इंच वाली स्ट्रिप है बाहर की तरफ़, इसके ऊपर हमें दूसरा वाला पार्ट ओवरलैप करना है। तो इस तरह से यह हमारी बटन पट्टी रेडी है। हम यहाँ पर पिन लगा देंगे। अभी देखिए ये हमारा बैक का पार्ट है तो बैक पार्ट में भी ये जो डार्ट है हम दूसरी तरफ़ ट्रेस कर लेंगे। तो इसके लिए हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम इसे इस तरह से टैप कर लेंगे। तो देखिए ये निशान हमारा दूसरी तरफ़ भी आ गया है, इसे हम डार्क कर लेंगे और इस तरह से पकड़ के हम इसे तिरछा स्टिच कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए हमने बैक पार्ट में भी डार्क डाल दिए हैं। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी दोनों साइड्स एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल भी ये कम ज़्यादा नहीं है। और अभी हम यहाँ पर शोल्डर अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने शोल्डर अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और इस तरह से सिलाई लगा के इसे अटैच करेंगे। इस तरह से हम दूसरा स्लीव भी अटैच कर लेंगे और स्लीव के बॉटम में हमें डबल फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है या फिर बाद में हम हैंड स्टिच करके सिलाई को निकाल देंगे। तो देखिए हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी देखिए बॉटम में हम पट्टी अटैच करेंगे तो इन पिंस को हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर पट्टी अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने पट्टी ली है स्ट्रिप, इसे हम फोल्ड करते हुए इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हम पट्टी अटैच करेंगे। तो पट्टी को हम इसके ऊपर रखेंगे फोल्ड करते हुए और सिलाई लगा देंगे। और उसके बाद में हम पट्टी को अंदर की तरफ़ डबल फोल्ड करके हैंड स्टिच कर देंगे। इसी तरह से हम बैक पार्ट में भी पट्टी को अटैच करेंगे। तो इसके लिए भी हमने ये स्ट्रिप ली है, इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। उसके बाद में हम इसको डबल फोल्ड करके हैंड स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बॉटम में पट्टियाँ अटैच कर ली है। अभी हम यहाँ पर इसे पिन लगा लेंगे।
फिटिंग करने के लिए। और सबसे पहले हम स्लीव्स का मेज़रमेंट लेंगे। तो मेरे स्लीव का बॉटम है 5.5 इंच तो यहाँ पर 5.5 इंच पे मार्क करना है। और साइड्स में देखिए हमने टू इंच का मार्जिन छोड़ा था तो हम यहाँ पर टू इंच पे मार्क करेंगे। बॉटम में भी टू इंच पे मार्क करेंगे और इसको हम सीधा लाइन ड्रा करेंगे। इस तरह से यही निशान हम दूसरी तरफ भी बना लेंगे और स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने फिटिंग कर लिया है। अभी हम नेक पार्ट बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने क्रॉस स्ट्रिप ली है, इसमें हमने जॉइंट्स भी लगा लिया है और पट्टी को हमने एक तरफ से फोल्ड कर दिया है। तो अभी हम इस तरह से स्ट्रिप को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर रखेंगे और पूरे में सिलाई लगा देंगे, फ्रंट और बैक दोनों नेक में। इस तरह से सिलाई लगाते हुए जाएंगे और यहाँ पर भी पट्टी को हम फोल्ड कर देंगे और एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देंगे। और उसके बाद में हम पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके हैंड स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा ब्लाउज़ रेडी है। तो ये हमारा इस तरह से फ्रंट का पार्ट और ये हमारा बैक का पार्ट आएगा।